Welcome to civil QS concepts. हमारी excel की सीरीज़ में हम आज देखेंगे advanceexcel के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फंक्शंस के बारे में, जो कि है vlookup. तो vlookup कैसे यूज़ करना है, उसका फार्मूला क्या है, उस फार्मूला में क्या-क्या चीज़ें डालनी पड़ती है और उसके क्या-क्या यूजेस है, हम इस वीडियो में देखेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये मैंने एक टेबल बनाया है जिसमें ये स्टूडेंट्स है और इनके यहाँ पे मार्क्स लिखे हुए हैं। तो अगर मुझे एक पर्टिकुलर समझो किसी एक स्टूडेंट जैसे सुरभि है, तो सुरभि के मार्क मैथ्स के मुझे मार्क्स देखने, तो मैं क्या करूँगा, पहले नेम में जाऊँगा, फिर देखूँगा कहाँ पे है, तो ये रहा, उस फिर उसके बाद में देखूँगा क्या साइंस के मार्क्स देखने समझो, तो इसमें सुरभि में जाऊँगा, फिर यहाँ पे देखूँगा ये है साइंस के मार्क्स, साइंस के मार्क्स, तो कितने हो गए ये 85। फिर मुझे इंग्लिश के मार्क्स देखने, समझो सुरेश है तो सुरेश के मुझे इंग्लिश के मार्क्स देखने हैं, तो मैं क्या करूँगा, पहले देखूँगा इस सीरीज में सुरेश कहाँ पे, यहाँ पे, तो अभी मुझे चाहिए इंग्लिश के मार्क्स, तो कितने हैं 68, तो ये है 68। तो ये तो एक छोटा सा टेबल था, तो इसमें मुझे पॉसिबल हो गया कि आप डायरेक्टली मैन्युअली जाके इसमें ढूंढ लो और फिर यहाँ पे जाके इंग्लिश में कौन सा है क्या है ये सब चीज़ें ऐसे देख लो। ये बहुत ही छोटा टेबल है तो इसमें ये पॉसिबल चीज़ है। लेकिन एग्जाम्पल के लिए मान लो कि ये 10 रो है, तो 10 के जगह पे 1000 रो है, और ये जो 4-5 कॉलम है इसके जगह पे समझो 50 कॉलम है। इतने बड़े-बड़े डेटा पे जब भी हम काम करते हैं तो ये एक पर्टिकुलर चीज़ ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। उसके लिए vlookup का फंक्शन बहुत काम आता है। तो vlookup का फॉर्मूला क्या है, ये हम इस सबसे पहले हम vlookup का फॉर्मूला देखेंगे। मतलब vlookup आपको क्या करके देगा कि किसी भी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए किसी भी टेबल से आपको कोई भी चीज़ डायरेक्टली निकाल के दे देगा। मतलब सबसे पहले हम फॉर्मूला देखते हैं, is equal to V lookup का फार्मूला वी एल डालोगे तो vlookup ऑलरेडी आ जाएगा, तो इस पर डबल क्लिक करेंगे तो ये vlookup ले लेगा, नहीं तो आप डायरेक्टली टाइप कर लेना। सो, सबसे पहली चीज़ ये आप जैसे कि स्क्रीन पे देख सकते हैं, मांग रहा है लुकअप वैल्यू, मतलब किस वैल्यू के लिए आप ढूंढ रहे हैं। तो लुकअप वैल्यू क्या होगी मेरी, ये, ये सेल होगी, तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया, मतलब इस चीज़ के लिए ढूंढ रहे हैं। फिर हमने इसको देना है कॉमा, फिर देना है टेबल अरे, मतलब कहाँ से ढूंढ रहे हैं। तो मैं ढूंढ रहा हूँ इस पर्टिकुलर टेबल से, तो मैंने इस टेबल को सिलेक्ट कर लिया कि मुझे इस एरिया में से सुरभि के मार्क्स निकालने, तो मैंने फिर से दे दिया कॉमा। फिर दे रहा है कि कॉलम इंडेक्स नंबर, तब ये मुझे पूछ रहा है कि कौन से कॉलम में से आपको चाहिए।
तो अभी इसमें एक ध्यान में रखने वाली बात यह है कि कॉलम नंबर जब भी आप डालेंगे तो वो जो आपने फर्स्ट कॉलम सिलेक्ट किया है उसको फर्स्ट कंसिडर करना है। मतलब ये फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया और ये फोर्थ हो गया। मतलब साइंस का जो मुझे चाहिए वो कॉलम कितना नंबर का है, फोर नंबर का है, तो मैं यहाँ पे सीधा फोर लिख दूंगा। फिर कॉमा देना है। फिर मुझे पूछ रहा है कि अप्रॉक्सीमेट मैच चाहिए कि एग्जैक्ट मैच चाहिए, तो मुझे तो एग्जैक्ट मैच चाहिए, तो ये फॉल्स जो लिखा है उसके ऊपर डबल क्लिक कर देना, तो ये सीधा वो ले लेगा। तो ये आपका लुकअप vlookup का फॉर्मूला कंप्लीट हो गया, मैंने ब्रैकेट क्लोज कर दिया। तो फॉर्मूला हमें, फॉर्मूला में हमें क्या क्या चीज़ें पूछी, पहली बात तो पूछा कि किस चीज़ के लिए ढूंढ रहे हैं, दूसरा पूछा कहाँ से ढूंढ रहे हैं, तीसरा पूछा कि किस जगह से ढूंढ रहे हैं, मतलब कि कौन से कॉलम नंबर से ढूंढ रहे हैं। vlookup का मतलब क्या है, वर्टिकली ढूंढ रहे हैं, मतलब कॉलम नंबर। जब भी एच लुकअप आएगा तभी आपको इसमें रो पूछेगा कि रो नंबर कौन सा है। अभी इसमें कॉलम नंबर पूछा क्योंकि ये vlookup देख रहे हैं। फिर एग्जैक्ट मैच पूछ रहे हैं कि एग्जैक्ट मैच चाहिए कि अप्रोक्सीमेट चाहिए, तो मुझे एग्जैक्ट मैच चाहिए, तो यहाँ पे फॉल्स लिख दिया और मैंने कर दिया एंटर। तो आप डायरेक्टली देख सकते हैं यहाँ पे 85 नंबर डायरेक्टली यहाँ पे आ गया। मतलब अब ये कौन सा भी कॉलम होने दो, कौन सा एक हज़ारवां रो भी होगा तो भी ये मुझे यहाँ पे ढूंढ के निकाल के दे देगा। उसी के लिए इंग्लिश के लिए चाहिए समझो, तो इंग्लिश के लिए भी सेम फार्मूला यूज़। अभी समझो सुरेश, तो सुरेश के लिए चाहिए, तो मैंने जैसे लास्ट वीडियो में बताया था ऊपर का फार्मूला नीचे ड्रैग करने के लिए हमारा क्या शॉर्टकट है, कंट्रोल डी, तो कंट्रोल इंटू डी, तो ये आ गया साइंस के मार्क्स सुरेश के। देखो ये सुरेश के यहाँ पे साइंस के मार्क्स है 78, तो ये सीधा यहाँ पे 78 मार्क्स उसने निकाल के दे दिए। जैसे कि मान लो ये, ये एक शीट है, ठीक है, जहाँ पे मुझे वो एक कोई भी रैंडमली किसी का भी डालना है, जैसे किरण है, किरण का डालना है, तो मैं यहाँ पे सीधा vlookup का फॉर्मूला डालूंगा। vlookup एक बार वापस में रिपीट कर लेते हैं, vlookup lookup वैल्यू मेरी किरण होगी। फिर मैंने ये दे दिया टेबल आ रहा है मुझे इस शीट में से लेना है, एक ही शीट में नहीं है समझो, तो दूसरे शीट में से भी आप ले सकते हैं, तो कॉमा दे दिया। फिर पूछा कॉलम इंडेक्स नंबर क्या चाहिए था मुझे, कॉलम इंडेक्स नंबर चार नंबर का है, तो मैंने यहाँ पे दे दिया चार नंबर कॉलम इंडेक्स नंबर दे दिया। फिर मुझे क्या चाहिए, एग्जैक्ट मैच चाहिए, तो मैंने एग्जैक्ट मैच दे दिया, एंटर कर लिया। आप देख सकते हैं किरण के साइंस के मार्क्स है सेवेंटी, यहाँ पे किरण के साइंस के मार्क्स कितने हैं सेवेंटी। तो ये था vlookup का फॉर्मूला। ये बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही बड़े डेटा पे जब भी आप काम करेंगे तो ये आपको बहुत ही, आपका काम बहुत आसान बना देता है। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसे ही किसी टॉपिक के बारे में अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching my video.